दिल्ली यूनिवर्सिटी आप लोगों के फॉर्म्स को रिजेक्ट कर सकता है। यस yes, आज हम उन सारे टॉपिक्स के बारे में बात करने वाले हैं कि ऐसे कौन कौन से रीजन है जिसकी वजह से दिल्ली यूनिवर्सिटी आप लोगों के फॉर्म को रिजेक्ट कर सकता है। सबसे पहला आता है कि मैम हम लोगों ने अपने जो Documents है उनको सेल्फ अटेस्ट नहीं किया है, या फिर मैम हम लोगों ने अपने ओरिजिनल जो Documents थे वो ही अपलोड कर दिए, हमने उसकी फोटोकॉपी अपलोड नहीं की है। तो बच्चा आप लोगों के फॉर्म्स इस बेसिस पे डीयू रिजेक्ट नहीं करेगा अगर आपने सेल्फ अटेस्ट नहीं किया या फिर ओरिजिनल Documents आपने अपलोड कर दिया, इस बेसिस पे आपके फॉर्म रिजेक्ट नहीं होंगे। हाँ, आपके फॉर्म रिजेक्ट हो सकते हैं अगर आपका सिग्नेचर एंड आपकी जो फोटोज हैं वो क्लियर नहीं है, अगर वो ब्लर आ रही है तो बच्चा आप लोग का हंड्रेड परसेंट चांस है कि ड्यू आपके फॉर्म्स को रिजेक्ट कर देगा। वो या तो आपको मेल कर देंगे कि आप लोगों की जो फोटोज है आप दोबारा से अपलोड करो, हमें उसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है, वो क्लियरली विजिबल नहीं है, या फिर वो डायरेक्टली आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर सकता है। सेकेंड क्वेश्चन बच्चों का ये है कि मैम जो हमारी मार्कशीट है उसमें हमारा सरनेम कुछ और है एंड जो हमारा कैटेगरी सर्टिफिकेट है उसमें हमारा सरनेम कुछ और है, तो क्या हमें जनरल ट्रीट किया जाएगा या फिर हमारा फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा? तो बच्चे ऐसा नहीं है कि आपका form straight way DU reject कर देगा। थर्ड राउंड में आपका जब डॉक्यूमेंट वेरीफाई वेरीफाई किया जाता है उस टाइम पे ड्यू आपको बोल देगा कि आप अपने Documents को री अपलोड कर दो। हाँ, अभी भी करेक्शन विंडो ओपन है तो आप अपने मदर फादर का नेम चेंज कर सकते हैं, बट आप अपना नेम चेंज नहीं कर सकते। तो इस चीज का ध्यान रखना कि आपका क्या क्या चीजें चेंज हो सकती है करेक्शन विंडो के अंदर। थर्ड मिस्टेक जो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने लास्ट ईयर की थी, जब डीयू का फर्स्ट राउंड स्टार्ट हुआ था तो जो फर्स्ट राउंड में उनको कॉलेज अलॉट किया गया था वो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया एंड वो वेट कर रहे थे कि बाद में दूसरे राउंड में हम लोग को जब अच्छा कॉलेज मिल जाएगा तो हम उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज आपको मिलेगा आपको उसको एक्सेप्ट करना है एंड then आपको क्या करना है, अपग्रेड का ऑप्शन यूज करना है ताकि आप लोग का जो सेकेंड राउंड में लिस्ट है उसमें अपग्रेड होकर कॉलेज आए। फर्स्ट राउंड में अगर आप एक्सेप्ट नहीं करोगे उसको तो आप राउंड से ही बाहर हो जाओगे, तो आप पूरा डीयू का जो काउंसलिंग है उसी से पूरा का पूरा बाहर हो जाओगे। एंड तक में भी काफी सारे राउंड्स के बाद भी आपको कोई कॉलेज अलॉट नहीं किया जाए। फोर्थ क्वेश्चन बच्चों का ये आ रहा है कि मैम हमें कौन कौन से सब्जेक्ट्स चूज करने थे जिसकी वजह से हमें डीयू में एडमिशन मिल सकता है। राइट, बहुत सारे स्टूडेंट ने एक लैंग्वेज और एक जीटी दिया एंड उसके बेस पे वो सोच रहा है कि उनका दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो जाएगा, तो नहीं बचा, आपका एडमिशन नहीं होगा। और अगर आपने सिर्फ लैंग्वेज दिया है एंड वन डोमेन दिया है तब भी आपका एडमिशन नहीं होगा। अगर आपने सिर्फ जीटी एंड वन डोमेन दिया है तो भी आपका एडमिशन नहीं होगा। अगर आपने सारे के सारे सिर्फ डोमेन्स दिए हैं तो भी आपका एडमिशन नहीं होगा, क्योंकि डीयू मांगता है कि आपके पास एटलीस्ट वन लैंग्वेज होना ही चाहिए जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा है। इसके अलावा मेन क्राइटेरिया क्या है डीयू में एडमिशन के लिए कि आप one language and at least three domains आपके पास होने चाहिए, वो भी वो डोमेन्स जो आपने अपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े। अब फॉर एग्जाम्पल एक स्टूडेंट है पीसीएम का एंड वो चाहता है कि वो पॉलिटिकल साइंस या फिर इकोनॉमिक ऑनर्स कर सके, एंड अब वो क्या कर रहा है, वो अपने सब्जेक्ट्स छोड़कर वो पर्टिकुलर हिस्ट्री या फिर पॉलिटिकल साइंस या इकोनॉमिक्स का पेपर देके आ गया है CUET के अंदर, तो उस चीज के मार्क्स आपके ऐड नहीं किए जाएंगे।
आप लोगों को क्या करना है, आपका जो ट्वेल्थ के एग्जाम से, जो ट्वेल्थ के अंदर आपके सब्जेक्ट्स थे वो ही पेपर आपको CUET में देकर आना था। अगर आपने वो ही एग्जाम्स दिए हैं तो ही उन मार्क्स को ऐड किया जाएगा आपका, अदरवाइज वो सब्जेक्ट्स ऐड नहीं किए जाएंगे जो आपके पास क्लास ट्वेल्थ के अंदर नहीं थे। लास्ट में हम बात करेंगे, बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये क्वेरीज भी आ रही है कि मैम हम लोगों को अपना एक ईयर बर्बाद नहीं करना है, हमने डीयू का मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो वो नहीं कवर अप किया है, तो हम क्या कर सकते हैं इसमें। तो बच्चा देखो, आप लोग DU SOL से कर सकते हैं अपनी ग्रेजुएशन। अब DU SOL क्या है? Delhi University School of Open Learning, यहाँ से भी आप लोग ग्रेजुएशन कर सकते हैं। एंड में जो डिग्री आती है उसके ऊपर दिल्ली यूनिवर्सिटी ही लिखा होता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसमें जो क्लासेस होती हैं वो आपकी वीकेंड्स में होते हैं, डेली नहीं होती है, रेगुलर बेसिस पे नहीं होती है। इसके अलावा आपके पास सेकेंड ऑप्शन है ओपन लर्निंग का। ओपन लर्निंग यानी कि आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू भी क्या कर सकते हो, पढ़ाई कर सकते हो, अच्छे स्किल कोर्सेज कर सकते हो, जिसकी वजह से आपको क्या मिलेगा, अच्छा जॉब मिल जाएगा। एंड थर्ड ऑप्शन है आप दिल्ली यूनिवर्सिटी को छोड़कर अपनी स्टेट यूनिवर्सिटीज को भी ट्राई कर सकते हो, जहां पर सेम क्राइटेरिया ना हो जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में फॉलो किया जाता है। So guys that was all for today. I hope मैंने आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया होगा, और अगर आपकी और भी क्वेरीज है तो जल्दी हम लोगों को कमेंट्स करना, हम जल्दी से जल्दी आपकी सारी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने का ट्राई करेंगे।